तो इनका एक जमीन है जो अतिक्रमें गर्स था तो इन्हों ने अतिक्रमन हाटाने के लिए दो लोग शिकायत में आवेदन भी दिया था और दोनों आवेदर में जिलादिकारी ततकालीन जिलादिकारी का आदेश प्रापथा कि अधिकरमन को हटाया जाए ये अबायद है और इसको हटाया जाया और CEO का आदेश प्रापथा पर CEO चंडरजीत प्रकाष ने कोई एक्शन नहीं लिया तो मजबूरन इन्हें संद्रविजीत प्रकास को कुछ पैसे की इंदिमान जो ही उसको पूरा करना पड़ा अचारी निकल रहे हैं तो उन पर तलवार लटकती ही जा रही है अब ऐसे में बड़ी ख़बर बिहार के सीता मड़ी से सामने आई है जहां सीयो को निगरानी विभाग ने रंगे हातों घूस लेते हुए गिरफतार कर लिया है सीयो के किलाब सक्त कारवाई शुरू हो चुकी है तस्वीरे सीधे मापको सीता मड़ी से दिखाएंगे और देखिये निगरानी विभाग के अधिकारियों का क्या कुछ कहना है यहां के जो एक मुल्स निवासी है गौरी शंकर प्रसाद नाम गौरी शंकर सिंग तो इनका एक जमीन है जो अतिक्रमन ग्रस था तो इन्होंने अतिक्रमन हटाने के लिए दो लोग शिकायत में आवेदन भी दिया था और दोनों आवेदन में जिला अधिकारी ततकालीन ज आटाया जाए यह अबायद है और उसको हटाया जाए और सियो का अधिश प्राप्था पर सियो चंद्रजीत प्रकाश ने कोई एक्शन नहीं लिया तो मजबूरन इन्हें चंद्रजीत प्रकाश को कुछ पैसे की इम डिमांड जो हुई उसको पूरा करना पड़ा तो आज सुबह चंद्रजीत प्रकाश पैसे लेते हुए 25,000 रुपर लेते हुए नगत अपने आवाज पर जहां पर रहते हैं पकड़ेगा जी यहीं मोडस प्रेंडी है कि जो परिवादी होता है वो पहले निगरानी बिरो आता है और कंप्लेन देता है कंप्लेन करने के बाद उस कहना यह नुमान लगाना भी सही नहीं है जी गौरी शंकर सिंग यहीं वन औरा के हैं मेरा नाम गुपाल कृष्णा है मैं डियस्पी हूं विजिलिंस में पटना बताते चले किस वक्त की बड़ी कबर व्यार के सीता मड़ी से है जहां डुम्रा के सीओ निगरानी विबाग को 25,000 रिश्वत लेते हुए रंगे हातों गिरफतार किया गया है निगरानी की टीम ने सुवा सवेरे सकारवाई को अंजम दिया है पहले से जाल बिछाया गया तो और सीओ उस जाल में फस गए रिश्वत को और सीओ चंदरजीत प्रकाश को निगरानी के टीम गिरफतार क कराने के लिए सीओ ने उसे 50,000 रुपे रिश्वत की मांग की थी वो वहीं गौडी शंकर 25,000 रिश्वत लेकर पहुचा था जा निगरानी विबाग की टीम ने सीओ चंदरजीत प्रकाश को गिरफतार कर लिया तो जैसा कि अपनी निगरानी विबाग की अधिकारी की बात जमीन के अत्युक्रमन को मुक्त करानी के लिए 50,000 रुपे की मांग की जा रही है जिसके बाद निगरानी विबाग ने जाल बिचाया और इस जाल में डुम्रा के सीओ बुरु तरीके सक फस गए जहां 25,000 रुपे है वो रंगे हातों लेते हुए वो पकड़े गए है और बुलने पटना लानी की तैयारी की जा रही है हस पूरे मामले की आगे की कारवाई शुरू हो चुकी है फिर आगे लेस बड़ी अपडेट में अतना ही नमस्का